Hello friends, this is Rahul, welcome back to CAD Styler CNC programming tutorial. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे g16 code की, Polar Coordinate System की। ठीक है, Polar Coordinate System से हम CNC में किस तरह से प्रोग्राम बना सकते हैं। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम प्रोग्राम बनाएंगे इस स्लॉट का। ठीक है, तो आपके पास एक स्लॉट ये आ रहा है, एक स्लॉट ये आ रहा है और एक स्लॉट ये आ रहा है, तो तीन स्लॉट आ रहा है आपके पास और तीनों स्लॉट्स को हम g16 की हेल्प से, Polar Coordinate System की हेल्प से आज CNC program बना के देखेंगे और इसकी कटिंग करके देखेंगे। सो कटिंग कितनी करनी है मुझे, देखिए टू एम एम की डीप कटिंग करनी है मुझे और फिफ्टी एम एम का डीप ब्लॉक है मेरे पास, तो उसमें से मेरे को टू एम एम की कटिंग करनी है इस स्लॉट की। ठीक है, तो आइए देखते हैं स्लॉट का प्रोग्राम किस तरह से बनाना है। सो यहाँ पे आज हमें किसका प्रोग्राम बनाना है, Polar Coordinate System की हेल्प से हमें एक स्लॉट कटिंग करनी है जिसका कोड यूज करेंगे यूजिंग code g16। तो g16 code किसके लिए यूज होता है, पोलर के लिए यूज होता है, तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है। ठीक है, सो प्रोग्राम किस तरह से बनाएंगे, सबसे पहले ध्यान देना, मेरे पास ये जो ब्लॉक आ रहा है कितना आ रहा है, 200 बाई 200 का ब्लॉक आ रहा है मेरे पास। ये स्लॉट काटने के लिए मेरे पास दो चीजें हैं कि जब भी मैं g16 use करूंगा तो वहां पे क्या होगा, मेरे पास g16 के कोड में क्या अप्लाई होगा, g16 जब भी हम अप्लाई करेंगे तो उसमें x और y की वैल्यू दोनों चेंज हो जाएगी। मींस x हमारी जो हो जाएगी वो लेंथ हो जाएगी, x क्या हो जाएगी हमारे पास लेंथ हो जाएगी, और y क्या हो जाएगा, y angle हो जाएगा हमारे पास। ठीक है, ये दो चीजें आपने नोट करनी है जब भी आप g16 code use कर रहे हैं। तो यहाँ पे g16 में क्या होगा कि आपके पास x जो होगी वो लेंथ हो जाएगी और y जो होगा एंगल बन जाएगा। मींस अभी तक हम जो कर रहे थे G1, G2, G3 में हमने कटिंग की है, ठीक है, तो अभी तक उसमें क्या था, x और y जो हमारे वो वैल्यूज ही थी, हमें x और y, हम उसमें x की वैल्यू दे रहे थे और y की वैल्यू दे रहे थे, है ना। या तो उसमें एब्सोल्यूट में काम कर रहे थे या तो हम इंक्रीमेंट में काम कर रहे थे, बट दोनों में हमें वैल्यूज देनी पड़ रही थी, x की वैल्यू भी और y की वैल्यू भी, मतलब वो यूनिट वैल्यूज थी। ठीक है, बट अगर g16 की बात करें तो यहाँ पे x जो हमारी वो लेंथ हो रही है और y जो है हमारा एंगल हो जाएगा। ठीक है, तो दोनों के ही फंक्शंस चेंज हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास किस तरह से प्रोग्राम बनेगा ध्यान देना। अब हमारे पास स्लॉट कितने आ रहे हैं, अगर हम सिंगल सिंगल स्लॉट को देखें यहाँ से तो one two three four five six, six slots हैं, और अगर हमारे पास सर्कल कंप्लीट होता है तो क्या एंगल बनता है, 360 डिग्री का। तो it means अगर हमारे पास सिक्स स्लॉट्स आ रहे हैं तो हर एक स्लॉट के बीच का जो डिस्टेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है, 60 डिग्री का आ रहा है। एक तो हमारे पास ये एंगल फाइंड आउट हो गया। ठीक है, अब हमारे पास x और y जो होंगे, x हमारे पास लेंथ होगी, y क्या होगा हमारे पास एंगल होगा। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखिए ओरिजिन हमें सेंटर बनाना पड़ेगा। ठीक है, ताकि हम लेंथ जो है वो ये वाली लेके चले और एंगल हमारे पास जो भी आएगा पोलर के अकॉर्डिंग वो हम लेके चलेंगे, ठीक है। तो लेंथ हमारे पास सेम रहेगी और एंगल चेंज होते रहेंगे, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग ये मूव करता रहेगा। सो, इसके अकॉर्डिंग आज हम प्रोग्राम बनाएंगे ओ जीरो जीरो सेवन। यहाँ पे कोई भी प्रोग्राम नेम लिख सकते हो आप, सॉरी ट्रिपल जीरो सेवन, ठीक है। सो फोर डिजिट का नेम आएगा आपके पास ओ के बाद। Then इसके बाद जी सेवनटीन आपको पता ही है जी सेवनटीन किसके लिए यूज होता है, एक्स वाई अगर हमने मिलिंग में काम करना है तो G seventeen, G twenty one M M में काम करना है, जी नाइन्टी एब्सोल्यूट में काम कर रहे हैं, और G ninety four feed rate M M per minute के लिए, और इसके बाद जी फिफ्टी फाइव ऑफसेट के लिए यूज हो रहा है। इसके बाद स्पिंडल मूव कर जाएंगे, स्पिंडल के आरपीएम देने हैं, S two thousand M zero three हो जाएगा। इसके बाद इससे पहले हमें टूल भी देना है, ठीक है। तो टूल क्या देंगे, T zero one M zero six. अभी सिंगल टूल यूज कर रहे हैं, अब आगे आगे हम मल्टीपल टूल्स को किस तरह से यूज करके प्रोग्राम बनाएंगे वो भी हम देखेंगे, ठीक है। सो टी जीरो वन टूल दे दिया हमने, स्पिंडल के आरपीएम दे दिए, जी जीरो एक्स की पोजीशन देनी है, एक्स की पोजीशन अब क्या आएगी और वाई की पोजीशन क्या आएगी। अभी हम पोलर नहीं यूज कर रहे हैं तो एक्स और वाई दोनों लेंथ्स है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे अब हमने क्या देखना है, देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है, सेंटर हमने ओरिजिन ले लिया, ठीक है। तो अभी हमारे पास हम जी जीरो यूज कर रहे हैं, हम जी सिक्सटीन भी यूज कर सकते हैं, बट अभी हम जी जीरो ही यूज कर रहे हैं, ठीक है। जी जीरो में क्या होगा, एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या होगी यहाँ पे जीरो। अगर हम यहाँ से स्टार्ट करें, क्योंकि हम जी जीरो में इसी की वैल्यू लेके चल सकते हैं, यहाँ की लेंथ हम नहीं फाइंड आउट कर सकते। यहाँ की लेंथ फाइंड आउट करेंगे, वाई की वैल्यू हमें नहीं पता, एक्स की वैल्यू पता है, वाई की वैल्यू नहीं पता, ठीक है, या एक्स की वाई की किसी की भी नहीं पता, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास स्ट्रेट स्लॉट आ रहा है, तो इसकी हमें एक्स की या वाई की वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अगर ये ओरिजिन है तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, अब वाई में जा रहा है तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे सेवेंटी, वन फोर्टी का डाया आ रहा है तो हाफ से वैल्यू लेके चलेगी कितनी आ जाएगी, सेवेंटी आ जाएगी। और x क्या रहेगा यहाँ पे जीरो। सो यहाँ पे हम पुट कर सकते हैं x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू सेवेंटी। सो x की वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो, y की वैल्यू क्या होगी सेवेंटी। ओके, अब Z2 करेंगे, इसके बाद Z0 करेंगे और साथ ही में फीड भी देंगे और M08 coolant को भी ऑन कर देंगे। इसके बाद क्या करेंगे, Z minus two कर देंगे, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, Z minus two जब हमने किया तो अब हम पोलर अप्लाई करेंगे G16। X क्या हो जाएगा हमारे पास, X आपको पता है सेवेंटी ही जा रहा है, Y में एंगल चेंज हो जाएगा। अब Y में एंगल क्या चेंज होगा, देखिए यहाँ पे ये क्या आ रहा है मेरे पास, सेंटर आ रहा है। अब हम यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ से हमें नीचे आना है, ठीक है। तो अब यहाँ से जब हम एंगल कैलकुलेट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ये नाइन्टी हो जाएगा, ये वन एटी हो जाएगा और ये टू सेवेंटी हो जाएगा।
अच्छा, कईयों को ये समझ नहीं आ रहा होगा कि एंगल किस तरह से कैलकुलेट करना है। सो मैंने इसके ऊपर स्पेशली एक वीडियो बना रखी है Polar Coordinate System के ऊपर, उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप यहाँ से वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा एब्सोल्यूट इंक्रीमेंट और Polar Coordinate System में क्या डिफरेंस है। तो Polar Coordinate System की वीडियो जरूर देख लेना ताकि आपको यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, तो यहाँ से, अ, हम फाइंड आउट करेंगे तो 0, 90, 180 और यहाँ से हम डाउन चले जाएंगे तो क्या एंगल आएगा 270। तो यहाँ से हम एंगल क्या लेके चलेंगे 270। ठीक है, तो इस तरह से आ जाएगा आपको G sixteen X seventy Y two seventy आ गया। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ तक मैं कटिंग कर, यहाँ तक मैंने कटिंग कर ली, ये स्लॉट मेरा कट हो गया, मैंने टू एम की कटिंग दी है सिर्फ ओनली। ठीक है, अब इसके बाद मुझे ये वाला स्लॉट किस तरह से काटना है, ये वाला स्लॉट किस तरह से काटना है, तो उसके लिए मुझे टूल को ऊपर उठाना पड़ेगा। ठीक है, सो यहाँ से हम क्या करेंगे जी जीरो जेड टेन, इनफ है इतना टूल उठाने के लिए। ठीक है, ज्यादा नहीं मैं टूल ऊपर उठाऊंगा। सो जब मैं जेड टेन में मूव कर रहा हूँ तो अब मैं यहाँ पे जी सिक्सटीन अगेन अप्लाई करूंगा, क्योंकि आप देखना यहाँ पे मेरे पास अब स्ट्रेट स्लॉट कोई भी नहीं है, सब एंगल पे ही है। ठीक है, सो यहाँ तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर लूँ, यहाँ तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर लूँ, तो अब मैं ये वाला स्लॉट स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मूव कर जाता हूँ, यहाँ से उठा के मुझे टूल यहाँ पे प्लेस कराना है। तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, एक्स हो जाएगा 70, वाई क्या हो जाएगा, देखो ओरिजिन क्या है, अब ओरिजिन क्या हो जाएगा यहाँ से, ठीक है ना, अब हमें यहीं से एंगल सारे कैलकुलेट करने हैं, तो यहाँ से एंगल ये वाला क्या आ जाएगा, अब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना आ रहा है 60 आ रहा है, तो अगर मैं हाफ एंगल लेके चलूं तो क्या आएगा 30 आएगा। सो यहाँ पे जी सिक्सटीन में एक्स मेरे पास क्या आ जाएगा 70 आ जाएगा, वाई क्या आ जाएगा 30 आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद जेड टू कर देंगे और जी वन जेड जीरो फीड 200 दे देंगे। ठीक है, और जेड जीरो जब भी आप टचिंग ले रहे हैं तो फीड जरूर देनी है आपने। Then इसके बाद जेड माइनस टू अगेन, इसके बाद कहाँ पे टूल जाएगा, अगेन जी सिक्सटीन अप्लाई करेंगे, एक्स क्या हो जाएगा 70, वाई क्या होगा, अब वाई यहाँ पे 60 है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे 0 था, ये एंगल कितना हो जाएगा 180, तो 180 से प्लस 30 जा रहा था, एंगल कितना हो जाएगा 210। ठीक है, ध्यान देना इस चीज को। इसके बाद क्या होगा G sixteen X seventy Y two hundred and ten, इसके बाद अगेन टूल को ऊपर उठाएंगे जेड टेन कर देंगे, और इसके बाद क्या करेंगे अभी हम जी सिक्सटीन अगेन अप्लाई करेंगे, एक्स कितना हो जाएगा 70, एक्स कॉमन रहेगा जितनी लेंथ आ रही है, और वाई में मूव करते जाएगा टूल। अब वाई कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो वाई अगर हम यहाँ पे लेके चले या फिर यहाँ पे लेके चलें कोई दिक्कत नहीं है। सो यहाँ पे लेके चलते हैं। अब हमारे पास टूल कितना आ रहा है, देखिए यहाँ तक हमने 180 से प्लस 30 किया था, यहाँ से 180 से थर-, 30 माइनस कर देते हैं तो कितना हो जाएगा 150। सो यहाँ पे कितना हो जाएगा वाई 150 हो जाएगा। जेड टू कर लेंगे, ठीक है, जेड जीरो फीड दे देंगे 200 की, इसके बाद z minus two कर देंगे और फिर क्या करेंगे, g16 में अगेन क्या यूज करेंगे, x क्या हो जाएगा 70, y क्या हो जाएगा। अब देखते हैं y क्या होगा। अब देखिए यहाँ से मैंने क्या किया था, 0 से 30 प्लस किया था। अब यहाँ से घूम के जब टू, जब सर्कल कंप्लीट होता है तो 0 और 360 सेम पॉइंट पे लाई करते हैं, ठीक है। तो 0 से स्टार्ट होगा और 360 पे खत्म होगा। तो 360 से अगर 30 माइनस कर दूंगा तो कितना आ जाएगा, 330 एंगल आ जाएगा। सो एंगल कितना आएगा, 330, ठीक है। अब कंप्लीट हो गया मेरा स्लॉट, तो मैं क्या करूंगा, जी जीरो जेड हंड्रेड इसको ऊपर उठा सकता हूँ और M zero five, M zero nine और एम थर्टी पे मैं इसको क्लोज कर सकता हूँ। बस मेरा कंप्लीट हो गया प्रोग्राम। तो आइए इसको सिमुलेट करके देखते हैं प्रोग्राम को किस तरह से ये सिमुलेट होगा। सो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे इमरजेंसी को और कीबोर्ड है उसको अनलॉक करना पड़ेगा। वर्क पीस हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं, कितना है, 200 बाई 200 का आ रहा है। और रिप्लेस ज़रूर कर लेना है। कई बार क्या होता है कि रिप्लेस नहीं करते, हम सोचते हैं कि यार वर्क पीस तो चेंज ही नहीं हुआ। इसकी हमने डेप्थ भी चेंज कर देनी है, 50 एम एम आ रही है, तो यहाँ से रिप्लेस ज़रूर कर दें आप। तो क्लैंप चेंज कर लेंगे हम यहाँ से। टूल मैनेजमेंट आ रहा है, यहाँ से फ्लैट एंड मिल लेके चलेंगे, 20 का डाया लेके चलेंगे, ठीक है, ओके। 20 का ही डाया आ रहा है, देखिए ध्यान से। यहाँ पे हमारे पास रेडियस कितना आ रहा है, 10 का आ रहा है, तो टूल डाया कितना लेके चलेंगे, 20 का लेके चलेंगे, ठीक है। तो टूल डाया मेरे पास 20 का आ गया, इससे मैगजीन में सेट कर लेते हैं 1 में। अभी हम 1 में ही लेके चल रहे हैं। इसके बाद आगे आगे जो प्रोग्राम आएंगे वो मल्टीपल टूल्स के होंगे, तो कीप ऑन टच और इनको सीखते रहिए आप प्रोग्राम को। आपकी इसकी प्रैक्टिस होगी तो आप मल्टीपल टूल्स को हैंडल कर सकते हो। सो, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, रेफरेंस पे लेके और ऑफसेट लेके चलेंगे। ऑफसेट हम किस पे लेके चलेंगे, मान लीजिए 55 पे लेके चल रहे हैं क्योंकि हमने प्रोग्राम में 55 को बनाना है। यहाँ 54, 56 पे भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम जस्ट जनरल प्रैक्टिस पर्पस के लिए 55 पे लेके चलते हैं। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे 55 पे ऑफसेट सेट करनी है और यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स में मूव करवाएंगे, Y then Z zero. Touching हो रही है, आपने फाइन टचिंग लेनी है, ठीक है। प्रोग्राम अच्छा बनेगा आपका, बिल्कुल एंड तक ले जाइए टचिंग को। और इसके बाद आप क्या करोगे, Z0 ये हो जाएगा मेजर, ठीक है। Then इसके बाद Z को ऊपर उठाएंगे, Y में टचिंग लेंगे, और इंक्रीमेंट में ज़रूर आपने टचिंग लेनी है, because हम यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस करते हैं। यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, कोलिजन दिखा रहा है, बट प्रैक्टिकली हमें कोलिजन नहीं दिखाता, हमें इंक्रीमेंट मोड में ही धीरे धीरे उसको टच करवाना पड़ता है, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब हमें ध्यान रखना है कि हमें सेंटर लेके चलना है। तो हमें सेंटर जब लेके चलना है तो टोटल ब्लॉक जो हमारा 200 बाई 200 का है, तो अब सेंटर लेके चलेंगे तो टूल का जो पहले हम टूल जो हम सेंटर पे लेके चलते थे, यहाँ पे टूल का जो सेंटर हम कॉर्नर पे लेके चलते थे, मतलब सो पहले हम क्या करते थे, टूल जो है हमारा बिल्कुल टूल का जो सेंटर है बिल्कुल कॉर्नर पे आता था। तो हम क्या करते थे, टूल की हाफ वैल्यू हम पुट कर देते थे, मेजर कर देते थे, है ना। मान लीजिए टूल डाया ट्वेंटी का तो हम माइनस टेन कर देते थे। तो अभी हमें क्या करना है, ब्लॉक को भी इंक्लूड करके चलना है। ब्लॉक कितना आ रहा है, हंड्रेड आ रहा है, तो हंड्रेड प्लस टेन, हंड्रेड और टेन, तो हंड्रेड एंड टेन माइनस करेंगे तो वाई क्या हो जाएगा, माइनस वन वन जीरो। तो यहाँ पे हम मेजर कर देंगे तो हमारा ये सेंटर पे आ जाएगा। देन एक्स में टचिंग लेंगे, जेड में थोड़ा सा ऊपर उठा लेते हैं, कोलैप्स करेगा ये, तो एक्स देन अगेन वाई में आएंगे और देन अगेन एक्स में ये क्रिएट करेंगे और इस तरह से हमारे पास इंक्रीमेंट में टचिंग आ जाएगी। यहाँ पे कोलैप्सिंग इसलिए दिखा रहा है बिकॉज हम सॉफ्टवेयर पे वर्क कर रहे हैं, बट जब हम प्रैक्टिकली मशीन पे वर्क करेंगे तो ये चीज़ नहीं आएगी आपके पास। आप इंक्रीमेंट मोड पे उसे ज़रूर लेके चलेंगे बट वो मैनुअली होगा, यहाँ पे कोलिजन नहीं दिखाएगा आपको, ठीक है। ओके, यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, x minus one hundred and ten करेंगे। टू हंड्रेड एंड टू हंड्रेड का ब्लॉक है तो सेंटर पे आएगा, तो x और y दोनों में सेम मेजरमेंट होगी। तो इस तरह से आपके पास ये वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है। देन प्रोग्राम जनरेट करेंगे, डायरेक्टरी पे चले जाएंगे और यहाँ से हम प्रोग्राम लेके चलेंगे। लाइक मैं मान लीजिए ट्रिपल सेवन एक प्रोग्राम बना लेता हूँ, डबल सेवन डबल सेवन एक प्रोग्राम बना लेता हूँ, ठीक है। सो क्या होएगा यहाँ पे अब, G seventeen, G twenty one, G ninety, G ninety four, G fifty five, T zero one, M zero six, sorry T zero two आ गया है, तो यहाँ पे टी जीरो वन करेंगे आप और इसे यहाँ पे ऑल्टर कर देंगे और इसके बाद स्पिंडल की स्पीड आ जाएगी M zero three, counter clockwise हम इसे रोटेट करेंगे। जी जीरो एक्स की पोजीशन क्या हो जाएगी, सेवेंटी है, वाई क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे, सॉरी वाई नहीं होगा, सॉरी यहाँ पे हम आ, क्या कोऑर्डिनेट्स लेके चलेंगे, G zero X zero seventy, X zero Y seventy, so Y की होगी सेवेंटी, जेड टू करेंगे, जेड ज़ीरो जब करेंगे तो फीड आपने ज़रूर देनी है, साथ ही आप चाहे तो कूलेंट ऑन कर सकते हैं, ठीक है। देन इसके बाद जेड माइनस टू हमने कटिंग करनी है और g16 में इसको लेके चलेंगे। एक्स क्या हो जाएगा सेवेंटी, वाई क्या हो जाएगा टू हंड्रेड एंड सेवेंटी, डाउनवर्ड जाएगा। देन इसके बाद G zero Z ten tool ऊपर उठाएंगे और g16 में ही इसे मूव करेंगे तो एक्स क्या हो जाएगा हमारे पास अगेन सेवेंटी, वाई क्या हो जाएगा थर्टी हो जाएगा। देन इसके बाद जेड टू करेंगे, जेड ज़ीरो करेंगे तो फीड भी आएगी आएगी और इसके बाद जेड माइनस टू कर देंगे और इसके बाद क्या करेंगे g16 में मूव करेंगे, एक्स क्या हो जाएगा सेवेंटी, वाई क्या मूव करेगा इस टाइम। अब हमारा टूल कहाँ पे जा रहा है, यहाँ से यहाँ पे जाएगा, तो कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे अभी हमारे पास सेवेंटी थर्टी और यहाँ पे क्या हो जाएगा टू हंड्रेड एंड टेन आएगा, तो वाई क्या आएगा टू हंड्रेड एंड टेन, ठीक है। G zero Z ten again उठाएंगे और g16 में प्लेस करेंगे। एक्स की पोजीशन क्या आएगी सेवेंटी, एक्स तो लेंथ रहेगी सेवेंटी और वाई एंगल क्या आ जाएगा अभी, वाई क्या आ जाएगा अभी वन फिफ्टी आ जाएगा। तो वन फिफ्टी और क्या एंगल आएगा, सभी के एंगल आएगा वन फिफ्टी, वन फिफ्टी के साथ कौन सा एंगल आएगा थ्री थर्टी, तो वन फिफ्टी और थ्री थर्टी यहाँ पे लेके चलेंगे। सो वाई आ जाएगा one fifty, then G sixteen X seventy Y one fifty और उसके बाद क्या हो जाएगा जेड टू हो जाएगा, जेड माइनस टू हो जाएगा, सॉरी जेड ज़ीरो, फीड आपने लेके चलनी है, जेड माइनस टू और इस बार g16 एक्स क्या हो जाएगा सेवेंटी हो जाएगा, वाई क्या हो जाएगा यहाँ पे थ्री हंड्रेड एंड थर्टी और ये स्लॉट आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या करोगे जी जीरो जेड हंड्रेड कर दोगे, M zero five M zero nine और एम थर्टी, ये क्लोज कर दिया हमने प्रोग्राम। अब इसको रन करके देखते हैं हमारा प्रोग्राम किस तरह से रन करेगा। हम यहाँ से ऑटो मोड स्टार्ट करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे रेड कलर, यहाँ पे देखिए रेड कलर का पाथ आ रहा है, तो आप उसको चेक कर सकते हैं और हमारा यहाँ पे इस तरह से जो पाथ आपको दिखाई दे रहा है। अब इसमें कटिंग करके देखते हैं कटिंग किस तरह से करेगा ये। तो यहाँ से सिंगल सिंगल ब्लॉक चला के देखेंगे हमारे पास कटिंग इस तरह से हो रही है। स्पिंडल तो वाई सेवेंटी पे जा रहा है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होगा। देन इसके बाद Z two, Z zero, Z minus two cutting ले ली, g16 में मूव कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इसने ये वाला स्लॉट है कंप्लीट कटिंग कर दी है, तो बिल्कुल सही। अच्छा, कई बार स्टूडेंट क्या पूछते हैं कि सर ये जो चीज़ आ रही है ये एग्जैक्ट नहीं आ रही है, मतलब प्रोग्राम ख़राब हो रहा है। ये डियर इसका कोई भी इशू नहीं है, प्रोग्राम आपका बिल्कुल सही जा रहा है, ठीक है। ये सिर्फ ग्राफिक्स के इशू हैं, सॉफ्टवेयर काफ़ी छोटा है ये, ठीक है ना, तो ग्राफिक्स के इशू रहेंगे इसमें, तो इस चीज़ की आपने चिंता नहीं करनी है। आप रियल जब प्रोग्राम बनाएंगे तो बिल्कुल सही प्रोग्राम बनेगा, बिकॉज आप यहाँ पे एंड मिल का यूज़ कर रहे हैं, तो एंड मिल से इस तरह का प्रोग्राम तो कट ही नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो चीज़ आ रही है ये सिर्फ only the reason of graphics issue, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर के जो ग्राफिक्स हैं वो अच्छे नहीं है इतने, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी मिलेगी, ठीक है। तो इसकी चिंता नहीं करनी है, बाकी आपका प्रोग्राम बिल्कुल सही कट हुआ है। देखिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो आई होप आपको ये प्रोग्राम अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस अगर इस प्रोग्राम से रिलेटेड आपको फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। Okay, thank you so much for watching this video, thank you so much.